नमस्कार and I welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, Samantha Ruth Prabhu, I hope आप सबने इन सब का नाम सुना ही होगा। आप सबने इनकी मक्खी मूवी देखी होगी और नहीं देखी है तो अभी जो मूवी रिलीज हुई थी पुष्पा, उसमें भी इनका आइटम सॉन्ग था। ये काफी फेमस एक्ट्रेस है साउथ मूवी इंडस्ट्रीज की और हाल में इनने बॉलीवुड में भी काम शुरू किया है। इनने रिसेंटली एक पोस्ट किया था सोशल मीडिया पे जिसमें इनने बताया है कि इन्हें कि इनको myositis हो गया है, ऐसा इनके डॉक्टर ने कहा है। यहाँ आप सब देख सकते हैं इनका जो पोस्ट है वो है स्क्रीन पे। इसमें ये लिखती हैं कि a few months back I was diagnosed with auto immune condition called myositis. हालाँकि इनने ये भी कहा है कि इनका जो डॉक्टर है वो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है कि ये जल्दी रिकवरी करेंगी और ये खुद भी यही उम्मीद लगा रही है कि जैसे जैसे दिन बीत रहा है ये और रिकवरी के पास जाए। तो काफी बैड न्यूज है ये, हो सकता है आप में से कई लोगों की ये फेवरेट भी होगी, उनके लिए तो और भी ज्यादा बैड न्यूज है। हम लोग होप करेंगे कि जल्दी से ये ठीक हो जाए इससे। लेकिन यहाँ हम लोग का ये जानना जरूरी है कि ये जो auto immune disease है ये होता क्या है, दूसरा ये जो myositis है ये क्या होता है, प्लस किस हद तक ये बीमारी जा सकती है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और कैसे इसको डायग्नोस किया जाता है, प्लस कैसे इसको प्रिवेंट या फिर क्योर किया जाता है, ये सब प्लस और भी बहुत कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे इस video में। तो बहुत कुछ है जानने को, बस आपको एंड तक बने रहना है video में। और अगर ये video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे auto immune disease की। ये डिसऑर्डर के बारे में आप लोग ने हो सकता है पहले भी बहुत बार सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो I hope immunity के बारे में तो जरूर सुना होगा, खास करके पिछले कुछ सालों में जब कोरोना ने बहुत ज्यादा परेशान किया है हम सबको। सारे डॉक्टर सारे एक्सपर्ट्स ये कह रहे थे कि अगर आप लोग कोरोना से प्रिवेंट करना चाहते हो अपने आप को तो काढ़ा पियो, क्योंकि इससे इम्यूनिटी बढ़ेगी और इम्यूनिटी आपको हेल्प करेगा इस बीमारी से लड़ने के लिए। दरअसल इम्यूनिटी होता क्या है कि ये बीमारी रोकने की या बीमारी से लड़ने की आपकी जो क्षमता है उसी को कहते हैं हम लोग इम्यूनिटी। कोई फॉरेन पार्टिकल या फिर एलिमेंट अगर आपकी बॉडी में एंटर करता है जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकता है, ये पार्टिकल किसी भी तरीके का हो सकता है, बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया या फिर बाकी ऑर्गेनिजम्स हो गए, ये अगर बॉडी में एंटर करता है तो आपका इम्यून सिस्टम तुरंत एक्टिवेट हो जाएगा और इस पे अटैक करने लगेगा और इसको आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचाने से रोकेगा। ये नॉर्मल फंक्शन होता है बॉडी का, जितनी ज्यादा इम्यूनिटी उतनी कम बीमारी। अब ऑटो इम्यून सिस्टम में होता क्या है, आपकी बॉडी, आपका इम्यून सिस्टम आप पे बहुत ज्यादा मेहरबान होने लगता है। मजाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। दरअसल होता क्या है कि किसी भी वजह से आपका जो इम्यून सिस्टम है वो आपके नॉर्मल ऑर्गन्स, टिश्यूज, सेल्स इन सब पे अटैक करने लगता है, उनको फॉरेन एलिमेंट या फिर या फिर नुकसान पहुंचाने वाली एलिमेंट समझ के। बेसिकली ये डिफरेंस नहीं कर पाता कि कौन सी चीज है वो फॉरेन पार्टिकल है और कौन सा आपका नॉर्मल बॉडी ऑर्गन, टिश्यू या जॉइंट है, और ये ठीक ठाक सही काम कर रहे हैं टिश्यूज पे या फिर बाकी चीजों पे अटैक करने लगता है बिना वजह के। इस चीज से फिर बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ता है और उससे फिर बाकी तरह की प्रॉब्लम होती है बॉडी में, और यही सारी प्रॉब्लम जो है इनको ऑटो इम्यून डिसीजेस कहा जाता है। अच्छा, कई लोग का कहना है कि ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग इम्यूनिटी होने की वजह से होता है और कई लोग कहते हैं नहीं स्ट्रांग इम्यूनिटी नहीं बल्कि ये चीज जेनेटिक होता है। तो हम लोग को प्रोसेस तो पता है कि क्या होता है, आप, आपका जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिवेट हो जाता है बिना किसी वजह के, लेकिन ये एक्टिवेट किस वजह से होता है इसमें थोड़ा डाउट है। वैरायटी ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स की वजह से वैरायटी ऑफ डिसीजेस बनी है। इसी से आज के टाइम में 80 से ज्यादा ऑटो इम्यून डिसीजेस है मार्केट में। मार्केट में कहने का मतलब है कि हम लोग को पता है और उसके पेशेंट्स नोन है। इसमें से कुछ के नाम मैं अगर आपको बताऊं तो ये है rheumatoid arthritis, psoriasis, psoriasis arthritis, lupus, thyroid disease. ये कुछ बहुत ज्यादा कॉमन डिसीज है। ऐसे ही बहुत सी ऑटो इम्यून डिसीजेस हैं। Now myositis भी एक तरीके का ऑटो इम्यून डिसीज ही है। Now myositis में होता क्या है कि मायो से आप लोग समझो, मायो जो वर्ड है इसका मतलब होता है something related to muscles. Myo word कहीं भी आ गया तो आप लोग समझना यहाँ पर मसल्स की बात हो रही है। और myositis का मतलब है इन्फ्लेमेशन इन मसल्स। इसमें होता क्या है कि बॉडी का जो इम्यून सिस्टम होता है वो मसल्स को अटैक करने लगता है, जिससे मसल्स में इन्फ्लेमेशन बढ़ता है और मसल्स में या फिर बॉडी में इससे वीकनेस और पेन शुरू हो जाता है। तो weakness in proximal muscles, pain in muscles या फिर रैशेस इसका रिजल्ट या सिम्टम्स होता है myositis का। और इसकी जो प्रेवलेंस है वो अगर आप लोग देखें तो वो काफी कम है, प-, एक लाख में चार से लेके बाईस केसेस तक आपको मिलेगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज आप लोग का यहाँ जानना जरूरी है कि myositis जो होता है वो बेशक एक ऑटो इम्यून डिसीज ही है, जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन ये सिर्फ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं है। यानी मतलब ये कि सिर्फ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होने की वजह से ही myositis नहीं होता है, और भी इसके कारण हो सकते हैं। इसको इडियोपैथिक डिसीजेस भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है वो डिसीज जिसका जो एग्जैक्ट कॉज है वो हम लोग को पता नहीं है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होने के अलावा injury, infection, drugs toxicity, virus, flu और यहाँ तक कि कैंसर भी myositis कॉज कर सकता है। Myositis के टाइप्स की बात करें तो ये चार टाइप का होता है। सबसे पहला होता है पॉलीमायोसाइटिस, ये ज्यादातर वुमेन्स में होता है और इसमें नेक, हिप्स, बैक और शोल्डर के मसल्स में वीकनेस आ जाती है और यही वो बीमारी है जिससे samantha इस समय ग्रसित है। इसके बाद आता है डर्मोमायोसाइटिस। ये किसी भी एज या फिर सेक्स के लोगों को हो सकता है, लेकिन वुमेन्स में ये ज्यादातर पाया जाता है। इसमें आईलिड्स, चिक्स, नोज और बैक या और अपर चेस्ट हो गया या फिर एल्बोज और नीज में रैशेस आ जाते हैं और इसके सिम्टम्स स्किन के रैशेस से शुरू होते हैं और इसके बाद मसल्स में वीकनेस आने लगती है। इसके बाद आता है इंक्लूजन बॉडी myositis. इसमें होता क्या है कि पूरे बॉडी के मसल्स में वीकनेस आ जाती है और ज्यादातर ये चीज जो है वो ओल्ड एज के मेल में देखने को मिलती है। फिर टॉक्सिक myositis होता है, कोई ड्रग्स आप लोग ने ले लिया या फिर किसी और चीज की जो टॉक्सिसिटी होती है उसकी वजह से भी आपके मसल जो है उसमें वीकनेस आने लगती है, इसको हम लोग टॉक्सिक myositis कहते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग myositis के सिम्टम्स की बात करें तो इसके जो सिम्टम्स है वो आप लोग यहाँ देख सकते हैं, स्क्रीन पे लिखा है। सबसे पहला तो मसल वीकनेस, उसके बाद पेन हो गया या फिर या फिर स्वेलो प्रॉब्लम, कभी कभार जो निगलने में भी खाने को प्रॉब्लम होने लगती है, ये भी myositis का सिम्टम है। तो इस तरीके की और भी सिम्टम्स है, बाकी सब चीज आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद जो है डायग्नोसिस है इसका वो कैसे होता है, तो सबसे पहले तो ब्लड टेस्ट इसके लिए कराया जाता है, फिर बायोप्सी, एमआरआई इन तरीके के टेस्ट डॉक्टर आपको लिखता है। फिर इसके डायग्नोसिस के बाद इसके ट्रीटमेंट की अगर हम लोग बात करें तो डॉक्टर आपको स्टेरॉइड देगा जिससे जो आपका पेन है वो रिलीफ हो सके। फिर इम्यूनो सप्रेशन मेडिसिन दिया जाता है ताकि जो इम्यून सिस्टम आपका एक्सेसिव वर्क कर रहा है बिना किसी वजह के उसको रोका जा सके। Physical therapy, exercise, stretching, yoga, ये सब मसल की जो स्ट्रेंथ है उसको रिस्टोर करने में हेल्प करती है। इस तरीके से इसको ट्रीट करके दोबारा आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको रिस्टोर किया जा सकता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि एक बार अगर आप लोग अपने ट्रीटमेंट के बाद आपकी जो मेडिसिन है या आपका जो थेरेपी है उसे बंद कर लो तो चांसेस होते हैं कि ये दोबारा रिवर्स कर जाए। तो यहाँ इस बीमारी के साथ जो मेन प्रॉब्लम है वो बननी रहती है। इसके अलावा आज के टाइम में कुछ नए थेरेपी जैसे कि इम्यूनोग्लोबिन, आईवीआईजी, मोनोक्लोनल एंटीबायोटिक्स, इस तरह का भी इस्तेमाल किया जाना शुरू किया गया है। तो मेन इन सब का जो ऑब्जेक्टिव होता है, जितनी भी थेरेपीज हैं या फिर जो भी जितने भी मेडिसिन डॉक्टर लिखता है कि आपका एक तो पेन कम करना, दूसरा जो मसल की स्ट्रेंथ है उसको रिस्टोर करना और, और मसल का जो वीकनेस हो रहा है एक्सेसिव इम्यून रिस्पॉन्स की वजह से उस इम्यून रिस्पॉन्स को कम करना। इन तीन तरीकों का यूज करके इस बीमारी को ट्रीट करता है डॉक्टर। तो ये थी पूरी इंफॉर्मेशन myositis के बारे में। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा एंड आई आल्सो होप ये जो एक्ट्रेस है ये जल्दी से जल्दी रिकवर, लेकिन क्योंकि मैंने बताया कि ये जो बीमारी है ये रिवर्स करने के भी चांसेस होते हैं इसको रिकवरी के बाद, इसलिए इनके साथ इसके बाद भी प्रॉब्लम हो सकता है बनी रहेगी। लेकिन आई विश कि मैं गलत हूँ और ये जल्दी से जल्दी रिकवर करे और दोबारा इनके जो नॉर्मल लाइफ है वो इनको मिल सके। तो ये था पूरा वीडियो गाइज। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.